हेलो दोस्तों सीशम टेरेस गार्डेन में आप सभी का स्वागत है आज मैं बताऊंगी मेरे छट पे कौन-कौन सा फूल खिला हुआ है कि यह देखिए यह मैं कटिंग से लगाई थी यह तीन महिने का पोधा है और इसमें धेर सारा कली आ गया है और यह गुलाव है यह दस बजिया है यह साड़ा गुलाव है मेरा सब कलरका अभी फूल नहीं खिला हुआ बस यह पींक है और यह देखिए यह सब यह साड़ा गुलाव है कम सकम पचास गुलाव है और अभी फूल नहीं खिला है इसमें यह रेड कलरका है और यह बेली का प तरप्प पछलब्स ने खिला है और कली डियर सद्रोफ है यह देखिए पर इन बेन थान। यह पिंक कलर का है और यह सफेद वाला रेन लेली है इसमें फूल खिले हुए है इसमें आज फूल नहीं खिला हुए यह सफेद कलर का रेन लेली है यह पीला कलर का रेन लेली है यह देखिए कितना सारा फूल खिला हुए कितना सुन्दर लग रहा है मेरा बग्या यह देखि देखिए दसवजिया कितना सफेद लाल पीला हडा सब रंका खिला हुआ है कि ये देखिए इसमें भी फोल कितना अच्छा खिला हुआ है ये देखिए ये देखिए कितना सुन्दर लग रहा है गारड़न पूरा गार्डन रंग बिरंगा फूल खिला हुआ है बहुत सुन्दर लग रहा है कि ये देखिए ये देखिए मेरा मनी प्लांट कितना बड़ा बड़ा पत्ता है इसका ये देखिए यह देखे कितना बड़ा बड़ा पता है इसमें मैं बस केले का छिलका देती हूं यह मैंने चार महिना पहले यह लगाई थी और यह इतना बड़ा बड़ा हो गया है यह जैसे लगता है यह प्लास्टिक का है कोई भी आता है तो बोलता है यह प्लास्टिक तो नहीं है इतना स सुन्दर है इतना बड़ा बड़ा पत्ता है अब मैं जहां सबजी लगा रखी हूँ वहां जाड़े ही हूँ यह देखिए मेरा हाइब्रीड और हूल है और यह पान का पत्ता है यह रेल लिली है पिला कलर का फूल खिलेंगे इसमे यह तुलसी है देखिए यह गेंदा है इसमें भी फूल खिलते है अभी ने खिला हुआ है यह जेड प्लांट है यह तुलसी है यह देखे यह एलो बीरा है यह बढगद का पेर है इस में मैं पूजा करती हूं बरसात में यह देखे यह मेरा हजारा फोल है खोब सारा खिलता है फोल यह कनेड है यह देखेज शफेद कलड़का ये पींक कलड़का और हुल है ये रेड कलड़का है ये देखें कितना साड़ा फूल खिला हुआ है इतना कली हम गिंती नहीं कर पाएंगे इतना है इतना साड़ा फूल खिला हुआ है मेरा गार्डन का सोभा बढ़ा रहा है ये सदावहार है यह सफेद कलर का औरहुल है यह तुलसी है यह सदा बहार है यह कड़ी का पत्ता है यह देखिए इसमें पूरिय में कली भड़ा हुआ है यह देखिए पीला पीला औरहुल है इसमें पीले कलर का फूल खिला हुआ है यह देखिए हाइब्रीड यह संत्री कलर का फूल निकलता है गड़मी के बज़े से यह बहुत बड़ा बड़ा फूल होता है इसमें मैं परवल लगा रखी हूँ इसको ढग करके रखी हूँ ये सब में आ गया है कली और ये मेरा तोड़ी तोड़ी है जिसमें कली आ गया है छोटा छोटा एक महिने में इसमें फल लग जाएंगे ये देखिए ये तोड़ी का पौधा है और ये है करेले का इसमें भी एक महिने में फल लग जाएंगे यह मेरा अलमांडा है, देखे कितना साड़ा कली है, कितना अच्छा फूल खिला हुआ है और यह देखे दसवजिया है, कितना सुन्दर लग रहा है, यह अपराजिता है, यह सफेद कलर का अपराजिता है इसमें आज फूल ने खिला हुआ है, यह पींग कलर का है, डबल पेटर्न का है यह फूल, यह पीला कलर का कनेड है, अभी कली दिया है इसमें, फूल ने खिला है, यह घिया का पोधा है, यह देखिए, यह देखिए, इसमें अब यह कली आ गया है, यह कली है, यह है, यह कली ह इसमें एक महीने में अब इसमें फल लग जाएंगे यह सब को मैं उपर अलान पे चरहाऊंगे और इसमें मेरा परवल है मैं परवल का वह डंटाल लाके लगाई हूं इसमें भी छोटा-छोटा पौधा निकलाया है यह देखिए और यह हार सिंगार है यह देखिए हार सिंगार यह मेरा बाढ़ा मस्या है यह इसमें मैं जून इसमें यह देखिए यह कली है इसका फूल निकलेंगे इसमें से ये मैं जून 40 डिगरी, 48 डिगरी में भी फूल देता रहा है, ये कनेर है, ये अपराजिता है, एक सफेद कलरका है, एक नीले कलरका है, और ये, ये मेरा दसवजिया है, मेरा गार्डन एकदम चक चक रंग बिरंगे फूल से कर रहे हैं, और ये सीम का पोधा है, ये, इसमें भी फल लग जाएंगे, एक महिने में, ये दसवजिया है, और ये अपराजिता है, ये भी सफेद कलरका है, ये देखिए, इसमें फूल एक निकला हुआ है, और ये सीम का है, ये गिया है, ये सब गिया है, ये अडेनियम का है, देखिए, कितना साड़ा फूल खिला हुआ ह और ये एलो बीरा है ये जेड प्लांट है ये एलो बीरा है मेरा वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें